हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी को 15 अगस्त की हार्दिक शुभकामनाएं, स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 03 historiography इतिहास लेखन लेसन बाय लेसन जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे उसको हम पढ़ने वाले हैं। और आज का हमारा पहला टॉपिक सामान्यीकरण Generalization होने वाला है। दोस्तों, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, बट टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम अपनी बुक के बारे में जानते हैं कि historiography है क्या, इतिहास लेखन है क्या, ठीक है, इसके बारे में समझते हैं। दोस्तों, अगर आप ना historiography को एक बुक के तरह देखोगे तो आप लिमिटेड एक दायरे में बंधे रह जाओगे, कुएं के मेंढक की तरह आप सोच के चलो, इस तरह से रहेगा। historiography एक बुक नहीं है, एक कोर्स नहीं है, एक बहुत बड़ा, मतलब एक समझ लो बहुत बड़ा इसका संसार है। रीज़न क्या है, historiography करता क्या है, तो आज के समय में जो भी आप हिस्ट्री पढ़ते हो उसको किस तरह से तैयार किया गया, ठीक है, किस तरह से हिस्ट्री बनाया जाता है, किस तरह से तैयार किया जाता है, उसके क्या अंग हैं, उसके बारे में हमें जानकारी देता है historiography, हमें सिखाता है हिस्ट्री तैयार करना, ठीक है। अगर आप सिर्फ एमए के सेकंड ईयर तक ही लेके चलोगे कि historiography सिर्फ इतने तक ही है, MHI 03 सिर्फ हमें यहीं तक पढ़ना है, तो आप लिमिटेड ही सोच रहे हो इसको। मैं आपको कहूँगा कि इस बुक को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। आप ये न समझ के मत पढ़िए कि सिर्फ एक ईयर पढ़ना है, ख़त्म करना है, नंबर निकलना है, बस आ जाना है, इस तरह से मत पढ़िए। अगर आप इसको सही से पढ़ते हो तो इसमें आगे भी स्कोप है, आप आगे भी इसमें फ्यूचर बना सकते हो। बहुत सारे करियर ऑप्शंस आपको historiography के अंदर में मिल सकते हैं आगे, ठीक है। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ा सा बस सजेशन था मेरी तरफ से आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो वापस हम अपने टॉपिक पे आते हैं, सामान्यीकरण Generalization है क्या। पहले भी मैं इस टॉपिक को पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। आज हम दोबारा पढ़ेंगे और कई सारे डेफिनेशंस पढ़ेंगे, एग्जाम्पल्स देखेंगे और I hope so आपको समझ में आएगा। कहीं पे अगर कोई डाउट रहता है बेझिझक कमेंट कर लीजिएगा, पूछ लीजिएगा, मैं आपके लिए हमेशा रहूँगा। और लास्ट आपसे सज एक वो रहेगा, सलाह रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कि वीडियो लेक्चर बेस्ड होने वाली है, तो आप अपनी नोटबुक को लेकर बैठे जिससे आपको समझ में आए, ठीक है। चलिए वापस स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक को, सामान्यीकरण Generalization. और सबसे पहला हमारा डेफिनेशन आता है और कहता है कि किसी काल को, ठीक है, किसी काल को अनेक कालखंडों में विभाजित करना, बांटना, उसे उसके समानता, उसकी विभिन्नता, विषमता को देखते हुए एक निष्कर्ष पर पहुंचना सामान्यीकरण कहलाता है, ठीक है। समझ में आता है? इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल पहले टॉपिक का, हमारे पहले डेफिनेशन का क्या कहता है कि मान लो एक कालखंड, एक टाइम पीरियड है, ठीक है, क्या है, एक टाइम पीरियड है। टाइम पीरियड मान लो यहाँ पे सन 2000 से लेकर 2022 तक की हम बात कर रहे हैं। इसको हमने कई सारे पार्ट्स में बांट दिए। पार्ट्स में कैसे, मान लो यहाँ से यहाँ तक मनमोहन सिंह का टाइम पीरियड था, यहाँ से यहाँ तक किसी और का टाइम पीरियड था, उसके बाद 2014 से लेकर अभी तक मोदी जी का टाइम पीरियड चल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या किया, एक टाइम पीरियड में बांट दिया। अब इसकी समानता क्या है, इसकी इनकी तो वापस में आपस में समानता क्या है, डिफरेंस क्या है आपस में, इसको हमने क्या किया, एनालाइज किया, इसके एक निष्कर्ष पे पहुंचे, कंक्लूजन पे पहुंचे, उसी को हम सामान्यीकरण कहते हैं। I hope so इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझ में आया होगा। सामान्यीकरण करता क्या है, तो सामान्यीकरण क्या करता है, तो इतिहास के अध्ययन को रुचिकर बनाता है, ठीक है। सबसे पहले अगर क्वेश्चन आ जाए मन में, यार सामान्यीकरण पढ़ी क्यों रहे हैं, सामान्यीकरण की जरूरत क्यों है हिस्ट्री में, तो सामान्यीकरण क्या करता है भैया, तो इतिहास को रुचिकर, इंटरेस्टिंग बनाता है, ठीक है, अध्ययन को आसान बनाता है, सरल बनाता है, और उसी की भूमिका को हम सामान्यीकरण कहते हैं। ये पूरे प्रोसेस को हम सामान्यीकरण के तौर पे देखते हैं, ठीक है। समझ में आता है किस लिए इंपॉर्टेंट है सामान्यीकरण। आगे मैं बात करूं सामान्यीकरण का एक दूसरा डेफिनेशन लेते हैं भैया, चलो अगर ये वाला समझ में नहीं आया तो दूसरा वाला आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो दूसरा डेफिनेशन के अंदर में हम क्या कहते हैं कि सामान्यीकरण के बिना इतिहास लेखन महज कुछ तथ्य और घटनाओं का बिखरा हुआ प्रस्तुतिकरण बनकर रह जाता है। देखो, सामान्यीकरण अगर आप यूज नहीं कर रहे हो हिस्ट्री के अंदर में, तो जो भी घटनाएं घट रही हैं वो सिर्फ एक घटना की तरह रहेंगी, जो भी तथ्य हैं वो सिर्फ तथ्य, कुछ महज तथ्य और घटना तक दिखेंगी भैया कुछ तो हुआ था ऐसा ऐसा है बस, ठीक है, वो हिस्ट्री नहीं बन पाएगा, ठीक है, उसका अध्ययन नहीं कर सकते हो, उसका प्रस्तुतिकरण प्रेजेंटेशन नहीं बना सकते हो, ये कहलाता है सामान्यीकरण, ठीक है। कहने का मतलब क्या कि किसी घटना को, किसी तथ्य को बिखरा हुआ है उसको इकट्ठा करना, उसको प्रेजेंट करना सामान्यीकरण कहलाता है, ठीक है। मतलब चार पांच अलग अलग चीजों को जोड़कर इकट्ठा करके एक क्रमबद्ध तरीके से प्रेजेंट करना सामान्यीकरण कहलाता है, Generalization कहलाता है, ठीक है। समझ में आया होगा। देखो उसके बाद यहाँ पे अगला टॉपिक के हम बात करते हैं, अगला डेफिनेशन का अगर मैं बताऊं, एक और डेफिनेशन लेते हैं, अगर ये भी समझ में नहीं आया आपको तो अगला डेफिनेशन हमारा क्या कहता है कि सामान्यीकरण के द्वारा घटनाओं एवं तथ्यों को क्रमबद्ध तरीके से पिरोकर इतिहास का अध्ययन में तारकता स्थापित की जाती है। मतलब कहने का मतलब क्या, सामान्यीकरण से होता क्या है, तो जो भी घटना घट रही है, जो भी तथ्य, जो फैक्ट हैं, ठीक है, उनको एक क्रमबद्ध तरीके से सीरियल बाई, ठीक है, तरीके से उसको इकट्ठा किया जाता है, फिर उसका अध्ययन किया जाता है। और अध्ययन किस तरीके से, लॉजिक बेस पे, कि लॉजिक तो बन रहा है ना भैया, इकट्ठा किया कहीं पता चला आम और इमली मैंने ये जोड़ दिया इकट्ठे, ठीक है, तो मतलब लॉजिक बेस पे जो उसको इकट्ठा करके लोगों के सामने रखा जाता है उसको हम सामान्यीकरण कहते हैं, उस पूरी प्रक्रिया को हम सामान्यीकरण कहते हैं, ठीक है। समझ में आया? अभी भी नहीं आया? चलो एक और डेफिनेशन ले लेते हैं दोस्तों, ठीक है। लास्ट टाइम क्या हुआ था, मैंने दो से तीन डेफिनेशन दिया था पर बच्चे कह रहे थे समझ में नहीं आया, इस बार बहुत सारे डेफिनेशन दे रहा हूँ, I hope so आपको समझ में आएगा। अगला डेफिनेशन क्या कहता है कि अव्यवस्थित आंकड़े, मतलब ऐसे आंकड़े जो फिक्स नहीं है, बिखरे हुए आंकड़े हैं, अव्यवस्थित आंकड़े और अस्पष्ट तर्क, अनक्लियर लॉजिक हैं, लॉजिक जो है वो क्लियर नहीं है, ठीक है। अव्यवस्थित आंकड़े और अनक्लियर लॉजिक्स, अस्पष्ट तर्क को संगठित करके, इकट्ठा करके उन्हें क्रमवार तरीके से, मतलब सीरियल बाय तरीके से उसको इकट्ठा करना, प्रस्तुत करना, तथ्यों के बीच में आपसी संबंध और संपर्क को स्थापित करना, ठीक है, उसे हम सामान्यीकरण कहते हैं। कहने का मतलब क्या कि भैया कुछ आंकड़े हैं, कुछ नंबर्स हैं, वो बिखरे हुए हैं, पता नहीं चल रहा क्या है, कुछ लॉजिक्स हैं, कुछ तर्क है, बट वो क्लियर नहीं है कि क्या बन रहा है। उसको हमने इकट्ठा किया, फिर उनके बीच में, मतलब इकट्ठा करते समय किस चीज़ का ध्यान रखा कि वो सीरियल बाय इकट्ठा हो, ठीक है, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इस तरह से इकट्ठा हो, सीरियल बाय क्रमवार तरीके से इकट्ठा हो। उसके बाद उनके बीच में क्या संबंध है, रियली एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, किसी तरह से रिलेशन है उनका, आपस में संपर्क भी है या फिर बस ऐसे ही जोड़ दिया, ठीक है, वो देखकर जब हम उसको प्रस्तुत करते हैं तो सामान्यीकरण कहलाता है। ठीक है, समझ में आता है। अब देखो एक और एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि सामान्यीकरण करता क्या भैया, सामान्यीकरण का यूज क्या है। तो सामान्यीकरण एक घटना का तुलनात्मक अध्ययन दूसरी घटना के साथ किया जाता है। सामान्यीकरण के अंदर में क्या होता है, किसी घटना का, मतलब कोई भी घटना घटा, ठीक है, उसका तुलनात्मक अध्ययन, कंपैरिजन करता है दूसरी घटना के साथ में और समझाने की, समझने की कोशिश करता है, उसको सुविधा देता है समझने का, उसको हम सामान्यीकरण कहते हैं। ठीक है, किसी एक घट-, इंसिडेंट घटा हुआ है, दूसरा भी घटा है, दोनों को देख के कंपेयर कर रहा है आपस में, भैया किस तरह से इंसिडेंट हुआ था, क्या था, इसका लॉजिक क्या था, तो उसी को हम सामान्यीकरण Generalization कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसको हम कैसे समझेंगे, तो सपोज करो फ्रांस की क्रांति हुई, कब हुई भैया फ्रांस की क्रांति, तो सत्रह सौ, सेवनटीन एटी नाइन में फ्रांस की क्रांति हुई, और उसको समझने के लिए हम कंपेयर कर लेते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कैसी थी। अब दोनों के अंदर में क्या डिफरेंस है, क्या समानता है, ठीक है, किस तरह से क्रमबद्ध तरीके से हुआ, क्या टाइम पीरियड था, उसको हमने समझा, उसको हमने प्रस्तुत किया, वो हमने जाना उनके बीच में डिफरेंस क्या है, उसको हम सामान्यीकरण Generalization कहते हैं। ठीक है, समझ में आता है। उसके बाद एक और एग्जाम्पल लेते हैं, भैया ये भी नहीं समझ में आया, चलो कोई नहीं, एक और हम तरीके से समझते हैं। इतिहासकार कभी-कभी क्या करता है, दो घटनाओं के अंतर को अनदेखी कर देता है। अगर हमें पता है, मान लो कोई दो घटना घटी है और हमें पता है कि ये दोनों घटना क्या डिफरेंस है, जमीन आसमान का अंतर यार, कहीं मैच ही नहीं कर रहा, पर फिर भी इतिहासकार क्या करता है, उसको नजरअंदाज कर दिया, इग्नोर कर दिया साफ कि कुछ दोनों घटना सेम है ऐसा मान के चल लेता है वो, और उन दोनों को सामान्यीकरण के जरिए एक जैसा दिखाने की कोशिश करता है, ये भी सामान्यीकरण कहलाता है। अब आप बोलोगे सर अभी तो आप कह रहे थे कि सिमिलर होना चाहिए, संबंध होना चाहिए, अब आप कह रहे हो कि दो अलग-अलग घटना को एक साथ दिखा दिया फिर भी सामान्यीकरण कहलाएगा, कैसे? अब इसको समझते हैं। इतिहासकार ने क्या किया, दो अलग-अलग घटनाओं को अंतर को अनदेखा करता है, अंतर जो उसके अंदर में डिफरेंस आ रही है ना उसको अनदेखा करता है और सामान्यीकरण के जरिए एक जैसे बताने की कोशिश करता है। कैसे?
देखो फॉर एग्जाम्पल मान लो एक वॉर हुआ, पेपोलोनिया वॉर के नाम से जाना जाता है, ठीक है, पेलोपोनेसिया वॉर कहते हैं, पेपोलोनेशियाई युद्ध करके उन्हें बोला जाता है। और दूसरा मान लो हम सेकंड वर्ल्ड वॉर को ले लेते हैं, ठीक है। अब इतिहासकार नॉर्मल बंदा को बोलेगा ना इन दोनों के बीच में कंपेयर करो, तो दोनों बोलेगा यार ये पता नहीं कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था, इसका नाम भी फर्स्ट टाइम सुन रहा हूँ, ठीक है। और सेकंड वर्ल्ड वॉर तो यार चलो समझ में आता है, बट ये कंपेयर नहीं हो सकता। First world war second world war का कंपेयर करूँ तो समझ में आता है, पर ये दोनों युद्ध कंपेयर नहीं किए जा सकते हैं, ठीक है, ये बोलता है इतिहासकार। मतलब जो नॉर्मल इंसान है वो ये बोलेगा, पर इतिहासकार क्या बोलेगा कि भैया दोनों तो वॉर ही थे, दोनों में तो युद्ध ही हुआ, तो दोनों को कंपेयर करो, ठीक है। दोनों के अंदर में क्या सेम चीज़ क्या मिल रही है, हमें युद्ध मिल रहा है, तो दोनों के तरीके क्या हैं, युद्ध वाले तरीके हैं। दोनों में क्या हुआ, जान मान की हानि हुई, ठीक है, दोनों में इंसान मरे, दोनों में हथियार यूज हुआ, तो सिमिलरिटी तो इतनी सारी है, ठीक है, तो उसको भी हम सामान्यीकरण के नजरिए से देखते हैं, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मैंने अभी एक पीछे कहा था कि सामान्यीकरण क्या करता है कि चीज़ों को सरल बनाता है, ठीक है, रुचिकर बनाता है, आसान बनाता है और उसको प्रस्तुत करता है, जिसे हम सामान्यीकरण के जरिए मतलब आसान तरीके से प्रस्तुत करते हैं। जब मैंने पूछा ना कि भाई सामान्यीकरण की जरूरत ही क्यों है हिस्ट्री के अंदर में, तो हिस्ट्री को भाई रुचिकर, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, आसान बनाने के लिए, ईजी बनाने के लिए सामान्यीकरण की जरूरत होती है। फॉर एग्जाम्पल आप सबने मिस्र का नाम बहुत बार सुना होगा, मिस्र, भाई अक्सर हम बोलते हैं मिस्र की सभ्यता, मिस्र के पिरामिड, ठीक है। तो नॉर्मल अगर एक इंसान को बोला जाए मिस्र के पिरामिड के अंदर में जो वहाँ के राजा होते थे उनको रखा जाता था, उनको दफनाया जाता था, यहाँ पे बात खत्म हो गई, ठीक है। बट अगर हम सामान्यीकरण इसका करते हैं तो सामान्यीकरण के अंदर हम क्या कहेंगे कि मिस्र के राजाओं को उनके पिरामिड में रखा जाता था क्योंकि मिस्र के लोगों की आस्था थी कि वो उनका जीवन मतलब वापस से पुनः जन्म होगा या जो भी होगा वापस से वो जीवित हो सकते हैं, ये उनकी तरह की आस्था थी, ठीक है। तो ये तर्कबद्ध तरीके से उसको व्यवस्थित करना सामान्यीकरण कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। सामान्यीकरण के तीन उसके श्रेणियां भी हैं, ठीक है, तीन तरीके से सामान्यीकरण को दिखाया भी जाता है। कौन कौन से तीन तरीके हैं उसको हम थोड़ा सा समझते हैं फटाफट, वो इंपॉर्टेंट है। और देखो मैंने इतने सारे बताया ना डेफिनेशन, जब आप Exam करोगे ना तो एक डेफिनेशन पे सीमित मत रहना, सारे डेफिनेशन को जितने मैंने बताया ना लिख देना, बस बोल देना कि सर The E Nub वाले ने बताया था, तो नंबर अच्छे मिलने हैं दोस्तों, टेंशन मत लो आपको, ठीक है। और तीन श्रेणियां क्या क्या हैं, सबसे पहले हम इसकी बात करें तो तीन श्रेणियों में बांटा जाता है, ठीक है। तीन श्रेणियां, पहला आता है निम्न श्रेणी, निम्न सामान्यीकरण, निम्न स्तरीय सामान्यीकरण, ठीक है, पहला। दूसरा आता है हमारा मध्य स्तरीय सामान्यीकरण, ठीक है। तीसरा आता है हमारा व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण, ठीक है, व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण। अब देखो इसको एक मान लो तीन सर्कल है, छोटा सर्कल निम्न स्तरीय, इससे बड़ा सर्कल मध्य स्तरीय और बहुत बड़ा सर्कल व्यापक स्तरीय। ठीक है, ये समझ लो एक तरह से दायरा है। ठीक है, छोटा बड़ा बहुत बड़ा, इस तरह का दायरा है। निम्न स्तरीय सामान्यीकरण के अंदर में जब हम किसी तथ्य या घटना को किसी विशेष कालखंड के अंदर में डालकर देखते हैं तो हम उसे निम्न स्तरीय कहते हैं। मतलब एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर में देख रहे हैं, लिमिटेड चीज़ों तक ही देख रहे हैं, तो वो निम्न स्तरीय सामान्यीकरण कहलाता है। ठीक है, मध्य स्तरीय सामान्यीकरण के अंदर में इतिहासकार किसी विशेष व्यक्ति या घटना के अध्ययन करने के साथ साथ उसके कालखंड के आगे पीछे कड़ियों को भी जोड़कर देखता है तो उसे हम मध्य स्तरीय कर सामान्यीकरण कहते हैं। मतलब क्या किया उसने भैया, एक तो घटना को पढ़ ही रहा है, घटना के साथ साथ वो किसी दूसरे व्यक्ति विशेष को भी जोड़कर देख रहा है, तथ्य को जोड़कर देख रहा है, और साथ साथ में आगे हुई घटना, पीछे गई हुई घटना, जो आगे आने वाली पीछे जो भी घटना घटी है ना आगे पीछे में उस घटना के से, उसको भी जोड़कर देख रहा है, तो उसको हम मध्य स्तरीय सामान्यीकरण कहते हैं। ठीक है, व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण क्या होता है, तो समाज के संपूर्ण पहलू, जो भी पहलू है उनको देखना, या फिर किसी सीमित विषय, मतलब एक पर्टिकुलर सीमित विषय को देखना और उसको राष्ट्रव्यापी या विश्वव्यापी स्तर पर कंपेयर करना, ठीक है, उसके मतलब बड़े स्तर पर उसको कंपेयर करना व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण कहलाता है। ठीक है, समझ में आता है। एक एग्जाम्पल इसका बहुत मस्त एग्जाम्पल है, I hope so आपको समझ में आएगा। ठीक है, मान लो आपकी माँ है, ठीक है, मदर, एक दिन क्या हुआ, आपकी माँ को शक हो गया आपके ऊपर, आपके मान लो बेड पे से माचिस मिली, ठीक है, ऐसा होता नहीं है, मैं मान के चलते हैं, फॉर एग्जांपल, बुरा मत मानिएगा, तो बेड पे से माचिस मिली, माँ ने देखा पहले दिन, भाई निम्न स्तरीय के अंदर में हम बात करते हैं, तो उन्होंने सोचा कि चलो कोई नहीं, रात में शायद मोटी नोटिन जलाने के लिए, मच्छर उच्छर मारने के लिए लाया होगा, ठीक है, तो उन्होंने एक टाइम पीरियड, रात का एक टाइम पीरियड लेके चला, ठीक है, और वहाँ पे बात खत्म हो गई। बट अगले दिन क्या हुआ, माँ को कुछ जले हुए सिगरेट की वो मिली, ठीक है, अब मध्य स्तरीय, अब माँ क्या करी, पीछे जो घटना, पीछे जो माचिस मिला था उसको उससे जोड़कर देख रही है आगे पीछे की घटना को, और उसने फिर माँ ने और आगे अपना दिमाग लगाया, ठीक है, उन्होंने देखा कि यार पहले भी एक बार ऐसी मिला था, ठीक है, ठीक है, तो उस तरह से आगे पीछे की घटना को जोड़कर देखा और उसके बाद जो उनका कैलकुलेशन बना वो मध्य स्तरीय सामान्यीकरण कहलाया। तीसरा, अब आपके पॉकेट के अंदर में एक सिगरेट मिल गया, ठीक है, अब माँ ने क्या किया, व्यापक स्तर पर घर के अंदर में बाकियों से पता किया, इधर उधर पता किया, सब जगह का सारे आंकड़े इकट्ठे किए, आगे पीछे ऊपर नीचे सब कुछ मिला जुला कर आपके ऊपर जो चपेटों की बारिश होगी वो व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण कहलाएगा। I hope so अब आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अगर कहीं पे कोई डाउट होता है सामान्यीकरण के अंदर में कमेंट कीजिए बेझिझक, मैं आपके लिए हमेशा हूँ, आपका आंसर दूंगा। और आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, ठीक है, बेझिझक जाइए वहाँ पे अपने ज्वाइन कीजिए हमें, ठीक है, कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो समझ में आ रहा है और अगर इस तरह की और भी वीडियोस चाहिए आपको, तो आप The e nub को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन का बटन होता है सब्सक्राइब के बगल में, सब्सक्राइब शेयर तो करें ही करें, साथ में ज्वाइन भी कर सकते हैं, जिससे आपको आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। और अगर मान लो जो मैं टॉपिक्स की वीडियो बना रहा हूँ अगर कोई टॉपिक मेरे से छूट जाता है और आपको लगता है कि ये वाला टॉपिक शायद मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो आप कमेंट करके सजेस्ट कर सकते हो, ठीक है, मैं उन टॉपिक्स पे भी वीडियो बनाऊंगा। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.